नमस्कार, मैं हूं प्रथम मिश्रा और आप मेरे साथ देख रहे हैं Dilli Tak. क्या आप जानते हैं आपके एक वोट की कीमत क्या होती है? जी हाँ, अभी चुनाव का समय है, दूसरे चरण के मतदान हो चुके हैं, तो हम आपको बताते हैं कि एक वोट की कीमत होती क्या है। अगर हम बात करें उन्नीस सौ इक्यावन बावन के पहले चुनाव की, पहले आम चुनाव की, तो वो चुनाव जो था उसका पूरा खर्चा आया था 10 करोड़ रुपए का। 10 करोड़ रुपए उस समय, लेकिन उस समय वोटर्स की गिनती जो थी वो बहुत कम थी, तो मात्र एक वोट की कीमत जो थी वो 60 पैसे थी। पर अब 2014, जो कि पिछले चुनाव में जिसकी पूरी जानकारी है हमारे पास पूरा सर्वे के बाद, 2014 के जो चुनाव थे उसका कुल खर्चा था 3870 करोड़ उस चुनाव का खर्चा। 2009 के चुनाव जो कि सिर्फ 1100 करोड़ में हुए थे उसके मुकाबले तीन गुना ज़्यादा खर्चा। ये खर्चा इसलिए क्योंकि 2014 में सोशल मीडिया का क्रेज़ बढ़ गया था, तो जो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में वोट की कीमत 60 पैसे होती थी, 2014 में वो कीमत पहुंच गई 46 रुपये, यानी आपके एक वोट की कीमत 46 रुपये। पर अब हम बात करते हैं 2019 के चुनाव की, जिसमें आंकड़ा जो है टोटल खर्चे का वो कुछ 5000 करोड़ बताया जा रहा है कि इस चुनाव में 5000 करोड़ खर्च होने वाले हैं। 2014 में जहां 83 करोड़ वोटर थे भारत में, वहीं अब 90 करोड़ वोटर हो चुके हैं। खर्चा तकरीबन बहत्तर रुपए का जो रेट है वो आता है इसमें निकलकर, बहत्तर रुपए आपके एक वोट की कीमत अब है। अगर हम बात करें 90 करोड़ वोटर्स की, तो इसमें से 46 करोड़ 80 लाख वोटर्स जो हैं वो मेल हैं और 43 करोड़ 20 लाख वोटर्स जो हैं वो फीमेल हैं और 38,325 वोटर्स जो हैं वो थर्ड जेंडर के हैं। चुनाव से जुड़ी एक और ख़ास बात हम आपको बताते हैं कि उन्नीस सौ सत्तावन के जो चुनाव थे वो उन्नीस सौ इक्यावन के चुनाव से भी सस्ते और कम खर्च में हुए थे। उन्नीस सौ सत्तावन के जो चुनाव थे वो मात्र 6 करोड़ रुपए में हुए थे, जो कि अब तक का रिकॉर्ड है भारत के इतिहास में सबसे कम खर्च का चुनाव जो था वो उन्नीस सौ सत्तावन का चुनाव था। इसके पीछे मुख्य कारण ये है कि उन्नीस सौ इक्यावन का जो चुनाव था उसमें भारी मात्रा में बैलेट बॉक्स, पोलिंग स्टेशन सब बनाए गए थे, लेकिन सुकुमार सेन ने इसको उस समय हटाने से या फेंकने से बचा लिया था। तो उन्नीस सौ सत्तावन के चुनाव में यही वापस इस्तेमाल किए गए थे, जिस वजह से उस चुनाव के खर्च कम हुए थे। दूसरे चरण के मतदान हो चुके हैं। दिल्ली में वोटिंग जो है वो 12 मई को है और इस वीडियो के बाद हम आपको एक और वीडियो आपके सामने पेश करेंगे जिसमें हम ये बताएंगे कि एक वोट की असली कीमत, एक वोट की असली कीमत मतलब पैसों से नहीं, एक वोट की असली कीमत मतलब जहां एक उम्मीदवार दूसरे उम्मीदवार से मात्र एक वोट से हारा है। ऐसे भी कई किस्से हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसे किस्से हैं जहां एक वोट से एक उम्मीदवार दूसरे उम्मीदवार से हार गया। ये कहानी भी हम आपको जल्दी आपके सामने पेश करेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Dilli Tak. हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे लाइक करें और ट्विटर पे फॉलो करें। शुक्रिया।